अस्सलाम वालेकुम जी, आज के इस ट्यूटोरियल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। machine learning के इस चिल्ले की इस वीडियो में आपको आज मैं सिखाने वाला हूँ कि टू वे ANOVA क्या होता है। ठीक है, टू वे ANOVA को देखने से पहले आप पिछली वीडियो पे ज़रूर जाएं जिसमें मैंने one-way anova का बताया था वो क्या होता है, उसको ज़रूर देखें एंड then please फिर इस वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले हम टू वे ANOVA के लिए इंपोर्ट करेंगे लाइब्रेरीज़ को। ठीक है, कौन कौन सी लाइब्रेरीज़ करनी है, इंपोर्ट numpy as np, इससे हम बनाएंगे अपना data set, and import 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 pandas as pd, इससे हम डेटा सेट को मैनिपुलेट भी कर सकते हैं, and import seaborn as SNS करेंगे जिससे हम डेटा को ग्राफ में कन्वर्ट करेंगे, and import matplotlib dot pyplot as plt, इसको हम अपने पास डेटा के लिए देखने, डेटा को बनाने के लिए हम इसको यूज़ करेंगे। ये सारी लाइब्रेरीज को हम इंपोर्ट कर लेंगे पहले स्टेप में। देन दूसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, क्रिएट आ डेटा सेट। ठीक है, डेटा सेट बनाएंगे, कोई भी डेटा सेट बनाएंगे। इस डेटा सेट को पहले बनाने के लिए हम इसको नाम दे देते हैं डी एफ का। डी एफ का नाम देने के बाद मैं कहूँगा P D dot data frame. Pandas की लाइब्रेरी को यूज़ किया और हमने डेटा फ्रेम बनाया। इसके अंदर हम डेटा फ्रेम बनाने के लिए पहले छोटी ब्रैकेट डालेंगे, इसके बाद हम देंगे दरमियानी ब्रैकेट जिसमें हम कीज़ और लेबल्स जो हैं वो दो वैरायटीज़ देंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कहता हूँ वाटर, ठीक है, और दूसरा इसको मैं कह देता हूँ N P dot repeat, R E P A T repeat, और इसके अंदर हम डेली एक ये वाली, वीकली एक, इसको दो चीज़ों को रिपीट करेंगे हम 15 टाइम्स। ठीक है, एक तो ये हो गया हमारा एक कॉलम। ठीक है, दूसरे कॉलम में हम करेंगे सन को, सन का डेटा जो है हम बनाएंगे उसको हम कहेंगे एन पी डॉट टाइटल। ठीक है, ये नमपाई की लाइब्रेरी को यूज़ किया है, इसके वीडियोस जो हैं वो मैंने पिछले चिल्ले में बड़ी डिटेल में बताई है, उसका लिंक मैं आपको ऊपर दे देता हूँ, आप उस पर देख सकते हैं कि नमपाई की लाइब्रेरी को कैसे यूज़ करना है। तो हम इस तरीके से लो, फिर मीडियम एंड देन हम हाई सन एक्सपोजर को बना देते हैं। ठीक है, और इसको हम 5 की डायमेंशन की एरे में कन्वर्ट कर देते हैं और 2 टाइम्स कर देते हैं। ठीक हो गया। अब इसके बाद इसके इससे हमारा डेटा सेट बनने वाला है, कैसा बनेगा उसको हम देखेंगे। फिर हम हाइट को बनाते हैं। हाइट के अंदर हमने क्या लिखना है वो देखते हैं। हाइट के अंदर हम लिखेंगे कुछ वैल्यूज़, ठीक है। फॉर एग्जांपल रैंडम वैल्यूज़ लिख देते हैं, ठीक है। तो आपने वन डायमेंशनल एरे बनानी है, six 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 five six five five six four five, ठीक है। फिर इसके बाद आप कर लें दूसरे में six six seven eight seven three four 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 five, कुछ भी आप करते जाएं, ठीक है। फिर तीसरी डायमेंशन में four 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 four, चार पाँच दफ़ा फोर हो गया, then five then six then six then seven then eight, ठीक है। ये हमने एक मैट्रिक्स बना लिया, मैट्रिक्स, ठीक है। अब मैं इस डेटा सेट को बनाने के बाद यहाँ पे आप देखें आपके पास क्या एरर आ रही है। यहाँ पे एरर आ रही है हमारे पास कि हमने module numpy has no attribute title, np repeat title numpy as np, ये हमने चलाई है। इसके बाद यहाँ पे टाइटल नहीं टाइल आना था, टाइल्स में हमने बनाना है, ठीक है। अब ये डेटा सेट तो बना लिया, इसको अब हम देखते हैं कि कैसा डेटा सेट है। इसको मैं कहता हूँ सैंपल। पहले कोई भी दस सैंपल हमने देखे तो ये इस तरह ना ये डेटा सेट बन गया। ये फंक्शन चलाने के बाद हमारे पास ये डेटा सेट बना है। अब इस तरह का अपना भी डेटा सेट ले सकते हैं, ठीक है। अब वन वे ANOVA में हमने क्या देखा था कि डेली और वीकली यानी लो हाई और मीडियम, यानी सन में सन के एक्सपोजर से प्लांट की हाइट कितनी इंक्रीज करती है, लो एक्सपोजर से कितनी करती है, हाई से कितनी करती है और मीडियम से कितनी करती है। इसके लिए हमने क्या बनाया था, मतलब डिफरेंट किस्म का बॉक्स प्लॉट हम बना सकते हैं इसके लिए, जिसमें हम कहेंगे कि डी एफ और उसकी हमने वाई एक्सिस पे तो वो था, एक्स एक्सिस पे सन था, एंड then Y axis के ऊपर हमारे पास डी एफ और इसकी H I G H T height अगर हम करें तो हमारे पास इस तरह ब्लॉक बॉक्स प्लॉट बनता है। तो अगर हम इन तीनों में कंपेयर करेंगे तो ये हमारे पास वन वे ANOVA लगेगा बेस्ड ऑन सन, ठीक है। हमने सिर्फ सन की बेस पे हाइट का डिफरेंस चेक करना है, ठीक हो गया। अगर आपको मैं कहूँ कि आप यहाँ पे ह्यू का कॉलम लगा के इसके अंदर डी एफ और वाटर लिखें तो आपके पास कौन सा प्लॉट बन जाएगा। मैं जो पहले वाला स्क्रिप्ट था उसे वहीं पर रहने देता हूँ और इसको मैं नीचे ले आता हूँ ताकि आपको दोनों में मैं फ़र्क दिखा सकूँ, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से इतना इस प्लॉट को ऐसे बना देते हैं और इसमें हम ह्यू का आर्गूमेंट ऐड करते हैं। तो आप देखें हमारे पास डेली वीकली भी दो दो चीज़ें आ गई और बाकी सारी मीडियम हाई और लो आ गया, ठीक है। ये किसी तरह का भी प्लॉट बने, आप देखें आपके पास दो फैक्टर हो गए, एक सन है, सन की एक्सपोजर की बेस पे प्लांट की हाइट कितनी है वो आ गया, दूसरा हमारे पास वाटर की इरिगेशन कितनी है, मतलब डेली है या वीकली है, दोनों की बेस पे हमारे पास रिजल्ट्स आ गए। अब हम क्या करेंगे, जब एक फैक्टर था तो हमने इसको वन वे ANOVA बोला, जब इसमें दूसरा फैक्टर भी आ गया तो इसे हम टू वे ANOVA बोलेंगे, ठीक है। Two way analysis of variance, तीन और दो पाँच हमारे पास कैटेगोरिकल वेरिएबल्स हैं, मतलब दो कैटेगोरिकल वेरिएबल हैं लेकिन उसके अंदर जो वैल्यूज़ हैं वो डिफरेंट हैं, पाँच हो जाएंगी। हाइट हमारे पास एक ही कॉन्टीन्यूस है, ठीक है, लेकिन तीन दो फैक्टर्स के अंदर आते हैं, ठीक हो गया। अगर हम इसको देखें तो ये वन वे ANOVA है जिसमें एक दो तीन फैक्टर्स हैं और ये टू सॉरी फैक्टर्स कह रहा हूँ, तीन वेरिएबल हैं, low medium and high sun के अंदर, ठीक है। फिर हमारे पास दूसरा है वाटर, इसमें डेली एंड वीकली दो, ये हाई लो एंड मीडियम तीन, ये पाँच हो गए टोटल, ठीक है। लेकिन ये दो डायरेक्शन में आ रहे हैं, सन वाली में और वाटर वाली में, तो इस वजह से हम इसे टू वे ANOVA बोलते हैं। इसको लगाने के लिए हमने क्या करना है, सिंपली हमने ANOVA परफॉर्म करना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे स्टैट्स मॉडल्स डॉट, इसके अंदर एपीआई जो हमने पिछली वीडियो में किया था एज एस एम, ठीक हो गया। इसको करने के बाद import from stats model, from stats models dot formula dot API as OLS, ठीक है। इसको हमने इस तरीके से इंपोर्ट कर लिया। अब हमने क्या करना है, नो एज नहीं करना, यहाँ पे इंपोर्ट करना है, इंपोर्ट OLS करने के बाद अब हमने करना है ANOVA, ANOVA लगाना है, टू वे लगाना है। सेम मैं आपको क्या बताता हूँ, मॉडल हमने बनाया था पिछले वाले में, उसमें हमने OLS की कमांड दे के यहाँ पे स्टार्ट किया था ऐसे इस तरीके से। पहले हमने हाइट दी, फिर उसके बाद हमने फॉर एग्जांपल सन दिया था। ये तो हो गया वन वे ANOVA, ठीक हो गया। अब इसके बाद हमने डेटा का बताया था is equal to D F. अगर हम इसको रन करें S M dot stats dot ANOVA L M and इसके अंदर मॉडल को और comma type is equal to two, अगर हम ये रन करें तो ये तो हमें बताता है क्या जनाब, ये हमें बता रहा है no attribute model, let me see model model T Y P two, S M dot stats ANOVA underscore L M O L S data dot fit नहीं किया हमने, छोटी छोटी गलतियाँ आ जाती हैं। अब देखें ये सिर्फ ये था two way, uh, one way ANOVA, जिससे यहाँ पे सन है। अगर मैं आपको कहूँ कि यहाँ पे हमने सन के साथ साथ वन वे ANOVA है, अब टू वे क्या होगा, मैं इसी को कॉपी करता हूँ, बहुत सिंपल चीज़ है। इसको यहाँ पे लिख देना है हमने टू वे, टू वे लिखने के साथ अब यहाँ पे सी लगाना कैपिटल और सन को ऐसे ब्रैकेट में लिख देना है, ठीक हो गया। इसी तरह प्लस लगाना है, सी लगाना है कैपिटल, वाटर को ब्रैकेट में लिख दिया, इसी तरह प्लस लगाना है और आपने इन दोनों को कॉपी करके ऐसे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करना है और इसके दरमियान में रेशो लगा देनी है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि इसका इंडिविजुअल इफेक्ट, इसका इंडिविजुअल इफेक्ट ऑन हाइट और इन दोनों का इंटरैक्टिव इफेक्ट हाइट पे, ये हमारे पास आ जाएगा जनाब टू वे ANOVA. इसको मैं चलाता हूँ तो ये देखें हमारे पास क्या आया, यहाँ पे सिर्फ सन का आ रहा था effect on plant height, significant effect है। यहाँ पे सन का आया सिग्निफिकेंट इफेक्ट, ठीक है, फिर आया वाटर का significant effect on plant height. फिर जब हमने इन दोनों का इंटरेक्शन चेक किया तो there was no significant difference in plant height, ठीक हो गया। ये डेटा के अंदर क्यों, क्योंकि ये पी जो है वो लेस देन पॉइंट ज़ीरो फाइव नहीं है। अगर लेस देन पॉइंट ज़ीरो फाइव हो, यानी ये दो वैल्यूज जो लेस देन पॉइंट ज़ीरो फाइव है, that means these two variables और factors have effect on plant height. तो ये था जी जनाब हमारा टू वे ANOVA. इसको आप एक और तरीके से लगा सकते हैं, another way of doing this, this means two way ANOVA. वो कौन सा तरीका है, वो आप पेंगुइन का तरीका है। इंपोर्ट, इंपोर्ट करें पेंगुइन एज पीजी। इसको इंपोर्ट करने के बाद आप यहाँ पे ए ओ वी मॉडल बनाएं, ठीक है। इसके अंदर लिखें P G dot ANOVA, ANOVA लगाने के बाद डेटा लगाएं, पी जी डॉट ANOVA, इसके अंदर data is equal to D F comma, फिर आपने बताना है D V is equal to H height, फिर आपने बताना है जनाब अली डी वी के बाद था बिटवीन, इसको आपने बताना है सन, ठीक है, अगर वन वे ANOVA होता तो, ठीक है। डिटेल्स हमने detailed is equal to true कर देनी है। हमारे पास अगर वन वे ANOVA था तो हमने ऐसे किया था, अगर टू वे है तो क्या करना है, यहाँ पे सिंपली ब्रैकेट लगानी है, कॉमा लगाना है, वाटर और ये बड़ी ब्रैकेट बंद, ठीक हो गया। ये दोनों इसके अंदर इस तरीके से हमने लगा दिए तो हमारे पास सिंपली प्रिंट A O V, तो हमारे पास यहाँ पे ANOVA का टेबल आ जाएगा, एग्जैक्टली सिमिलर टेबल जो हमने यहाँ पे बनाया, ठीक हो गया। तो इस तरीके से हमारे पास ANOVA का टेबल पेंगुइन लाइब्रेरी के थ्रू भी आ जाता है। हमने दो स्टैट्स मॉडल की और पेंगुइन दोनों लाइब्रेरीज को यूज़ किया, ये हमारे पास सिग्निफिकेंट डिफरेंस आ रहा है कि सन का ये है, वाटर का ये है और इंटरेक्टिव इफेक्ट का ये है, ठीक हो गया। ये तीनों हमारे पास आ गए। अब आपने क्या करना है, आपका अगला टास्क है कि टकी टेस्ट कैसे लगाना है टू वे ANOVA पर, ठीक है। और इसमें आपने क्या करना है, लेटरिंग और ग्रुपिंग कैसे करनी है, इसके बाद आपने एनोटेशन कैसे करनी है ग्राफ्स में। ये तीन आपके काम है, आपने ये मुझे एज सून एज पॉसिबल भेजना है। यहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा मैं चीज़ बता दूँ कि आप क्यू क्यू नॉर्म प्लॉट भी बना सकते हैं इसका, ठीक है, देखने के लिए आपका काम कैसे किया है। सिंपली मैं क्या करूँगा, मैं ये स्क्रिप्ट ही उठाता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ क्यू क्यू नॉर्म प्लॉट बनाने के लिए आपने रेजिडुअल का मॉडल डॉट रेजिडुअल्स उनके बनाने हैं और फिगर बना देनी रेजिडुअल की कि रेजिडुअल एरर्स जो हैं वो किस साइड पे जा रहे हैं। ये फिट करता है थ्योरेटिकल क्वांटिटीज और सैम्पल क्वांटाइल्स हैं, क्वांटाइल्स, थ्योरेटिकल क्वांटाइल्स और सैम्पल क्वांटाइल्स, ठीक हो गया। इन दोनों के दरमियान जो अगर लाइन ये अच्छी बने तो इसका मतलब है कि आपका जो रिजल्ट है वो तकरीबन ठीक आया है। जहाँ पे सिग्निफिकेंट था वो भी आपके पास होगा, जहाँ पे नहीं था वो भी होगा। इसको रीड कैसे करना है हमने बड़ी डिटेल के अंदर क्यू क्यू प्लॉट का बताया statistics की वीडियो के अंदर, आप वो देख सकते हैं, ठीक हो गया जी। तो ये थी जनाब टू वे ANOVA, आप इस पर प्रैक्टिस करें and send me your assignments as soon as possible. Comment section में ये, ये ज़रूर लिखिएगा कि we learned one way ANOVA and two way ANOVA with Codanics YouTube channels. Take care, अल्लाह निगहबान।